जय सन्यासी बाबा की, जय बागेश्वर धाम की, जय balaji सरकार की। जैसे कि गुरुदेव धाम पर नहीं है, आप सभी भक्तों को पता है। जो धाम पर भक्त जा रहे हैं, अर्जी लगा रहे हैं, अर्जी बांध रहे हैं और अपनी पेशी पूरी कर रहे हैं, वो अपने कर्म, अपना कार्य, अपना नियम पूरे कर रहे हैं। आप देख रहे हैं bageshwar dham sarkar धाम पर नहीं है, शहर गए हैं और अपने वहाँ पर भक्तों से मिले, मिल रहे हैं और जो भी सुन रहा है भक्त वहाँ पे सभी मिलने आ रहे हैं। जिसकी भावना जैसी है, अपने खाली हाथ नहीं आ रहे गुरुदेव के लिए कोई ना कोई उपहार लेके आ रहे हैं। आप देख रहे हैं जो गुरुदेव हैं कहीं भी चले जाएं अपने उसी वेश में रहते हैं, चाहे वो कितना बड़ा शहर हो, चाहे दुबई हो या कितना भी बड़ा शहर हो, हमेशा hanumanji की तरह पादुका पहनते हैं लकड़ी की, hanumanji की तरह छल्ले पहनते हैं चांदी के, वही पूरा कंबल वाला कुर्ता और अपने गले में balaji की कंठ, मस्तक पे चंदन, तिलक और हमेशा मुस्कुराहट। सबसे बड़ा गहना है अपनी प्रसन्नता और मुस्कुराहट। देख रहे हैं गुरुदेव और यहाँ तक कि अपना पात्र में ही चाय पीते हैं, अपने पात्र में ही पानी पीते हैं। जैसे कि देख रहे हैं उनका नारियल का एक पात्र है जिसमें वो चाय पीते हैं, उनका हमेशा यही इसी में पीते हैं। आप देख सकते हैं कहीं भी विदेशों में, अन्य विदेशों में कितने बड़े शहर में चले आए, गुरुदेव अपना स्वभाव कहीं किसी चीज़ के लिए चेंज नहीं करते। हमेशा balaji के भक्त के तरह रूप पूरा रखते हैं। देख रहे हैं गुरुदेव को सिंहासन पे बैठा रखा है, सब भक्त नीचे बैठे हैं, माँ संतों के लिए चेयर रखी है और संतों का वहाँ पे कुछ संतों ने उनसे मिले, बातचीत की। इतना बड़ी व्यवस्था, इतना बड़ा पंडाल, इतनी चेयर हैं, ये वीआईपी लोगों के लिए हैं। सभी भक्त यहाँ पे बैठकर गुरुवर के प्रवचन सुनेंगे, गुरुवर ज्ञान देंगे। इस कलयुग का, इस जो जीवन में भक्तों के चल रहा है, मानव जीवन कैसे जीना चाहिए, वह मोटिवेशन से मोटे मोटा जो हमारे जीवन में हो रहा है आजकल, बहुत ज़्यादा इंसान डिप्रेशन में जा रहा है, बहुत ज़्यादा मनों में सवाल उठते हैं हर चीज़ को लेकर, जीवन कैसा जीना चाहिए, गृहस्थी कैसी चलानी चाहिए, जीव और हर प्रकार का गुरुदेव यहाँ पर ज्ञान देंगे। और यहाँ पर वो लोग नहीं होंगे भक्त जो जो यहाँ पे अपने धाम पर हो जाते हैं कथा में, हर किसी को वो है, लेकिन यहाँ पे वो लोग होंगे वीआईपी लोग, पढ़े लिखे, जो उनके हिसाब से लेवल से बात बोलनी है। इतना आसान नहीं है भक्तों के माइक पे बोलना और इतनी पब्लिक ऑडियंस के सामने बोलना, पर गुरुदेव बेझिझक बेडर अपने hanumanji पे विश्वास करके सबको ज्ञान प्रदान करते हैं।
गुरु प्रवचन, hanumanji की चौपाइयों के बारे में, hanumanji की कथा के बारे में। वैसे कथा करने नहीं गए, लेकिन जो हमारा धर्म का ज्ञान है, जो हमारी भागवत का ज्ञान है, जो हमारी हनुमत कथा, हमारे रामायण का ज्ञान है, हमें गृहस्थी, हमारे ग्रंथ, हमारे शास्त्र सब के बारे में गुरुवर ज्ञान देंगे। और परम अपना गुरु धर्म, हमारा धर्म क्या होता है, हमारा जीवन, हमारा मानव तन आना दुनिया में क्या इसका मतलब है, हर चीज़ के बारे में गुरुवर ज्ञान देंगे bageshwar dham sarkar। और ये सब सुनने के लिए इतनी सारी चेयर्स हैं, इतनी सारी व्यवस्था की गई है। गुरुदेव का सिंहासन स्टेज सामने है और यहाँ पे सब मॉडर्न और इंटेलिजेंट इंसान सब बैठेंगे यहाँ पे और गुरुवर से बातें करेंगे। जैसे कि bageshwar dham sarkar में वहाँ पे भी इतनी भीड़ है, बारिश का मौसम हर जगह है, बारिश हर जगह हो रही है, भक्त फिर भी आना कम नहीं हो रहा है और भक्त अपने वहाँ पर आकर अपनी अर्जी बांध रहे हैं। जो प्रेत बाधा बाधाएँ हैं वो भी अपनी वहीं पे प्रेत वहीं पे रहकर अपना पेशी पूरी कर रहे हैं और balaji से प्रार्थना कर रहे हैं। संसार में हर कोई दुखी है अपनी अपनी प्रॉब्लम से, कोई कर्जे में दुखी है, कोई अपनी गृहस्थी में दुखी है, कोई अपने लव के उसमें मामले में दुखी है, कोई अपनी प्रेत बाधाओं से दुखी है, कोई अपने तन से दुखी है। दुनिया में हर कोई दुखी है। कहते हैं ना, कोई मन दुखी, कोई तन दुखी, कोई धन बिन रहे उदास, थोड़े थोड़े सब दुखी सुखी राम के दास। सुखी हमेशा तुमने संतों को देखा होगा, अंदर से वो प्रसन्न रहते हैं, लेकिन जो संस्कार संसारी चीज़ें हैं उनसे थोड़ा बहुत दुखी रहता है, लेकिन अंदर से एकदम प्रसन्न रहते हैं। और सबसे बड़ा प्रसन्नता उसे कही जाती है जो अंदर से आनंद आनंद हो। आप देख सकते हैं अमीर से अमीर लोग भी आनंद अंदर से नहीं रख पाते, उनके पास सब कुछ होता है, वो अपने तन बदन को चमका लेते हैं, लेकिन अंदर से खुश नहीं रह पाते। हमारी आत्मा को परमात्मा की आवश्यकता होती है, हमारे हर चीज़ की एक एक वैल्यू होती है। जैसे कि भूख लगती है, हमें अन्न चाहिए होता है, मछली को पानी की आवश्यकता होती है और वृक्ष को छाया की आवश्यकता होती है, तो वैसे ही हमारी आत्मा को परमात्मा की आवश्यकता होती है। तो आप अगर अपने भजन करोगे, सत्संग सुनोगे और गुरु प्रवचन सुनोगे, गुरु से जुड़ोगे, अपने भजन करोगे, नाम जप करोगे, ये चंचल मन इस कलयुग में बहुत चंचल रहता है। अपनी कथा से जोड़ें, भजन करोगे तो अपने आप ही शांत अपने ठिकाने पे आ जाएगा। और अपने आत्मा को हमेशा परमात्मा से मिलाने की कोशिश करो करो, क्योंकि परमात्मा तब तक नहीं दिखाई दे रहा जब तक हमारे अंदर की आत्मा स्वच्छ नहीं हो रही है। क्या अशुद्धि हमारे शरीर में होती है, हम अपने परमात्मा पर ही उंगली उठाते हैं, अपने परमात्मा को ही पहचानने से मजबूर हो जाते हैं। तो हमारी इतनी पुण्य आत्मा हमारे गुरुदेव bageshwar dham sarkar, यही अंधकार मिटाना और यही उनका हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना है। इतना बड़ा इसलिए वो इतनी मेहनत करते हैं, सो सफ़र करते करते अपनी नींद पूरी करते हैं और जहाँ भी जाते हैं बहुत एक दो घंटे की नींद उनको मुश्किल से मिलती होगी, वरना नींद भी पूरी नहीं होती है। तो आप देख रहे हैं Bageshwar dham sarkar जो है पूरा हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना है उनका। तो हमारा कर्तव्य है, हम गुरु मानते हैं तो उनके जो भी गुरु हैं, जो भी इनको मानता है, अपनी छोटी सी छोटी चीज़ों का ध्यान रखें, छोटी सी छोटी चीज़ों से गुरुदेव को सपोर्ट करें जिसकी जैसी श्रद्धा है। और अपने धर्म का तो हमारा भी कर्तव्य बनता है कि अपने धर्म को थोड़ा बहुत, अपने ज़्यादा नहीं पहचान तो लें कम से कम। अपने ही अंदर अंधकार फैला हुआ होता है तो हम दूसरे को क्या वो करते हैं। तो इसलिए अपने कथा ज्ञान पाओ, कथा सुनो, भजन करो और राम रामायण पढ़ाओ अपने बच्चों को, रामायण पढ़ो। घर गृहस्थी वाले को ज़रूर रामायण पढ़नी चाहिए और सभी को, वैसे तो सभी को पढ़नी चाहिए, लेकिन बहुत से नहीं पढ़ते, लेकिन घर घर गृहस्थी वालों को ज़रूर पढ़नी चाहिए। रामायण पढ़ो, बच्चों को hanuman चालीसा पढ़ाओ, अपने बच्चों को संस्कार सिखाओ, इंग्लिश मीडियम में भी पढ़ाओ, कोई मनाही नहीं है। अधिक से अधिक तरक्की मनाओ उसकी, अधिक से अधिक पैसा कमाओ, लेकिन उसके अंदर संस्कार भी भरो। क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को देखा है जो पैसे वाले हैं उनमें ज़रा सा संस्कार नहीं होता, उन पैसों का भी क्या फ़ायदा जिसमें संस्कार ही ना हो, यूज़ करने की ही अकल ना हो। तो अपने बच्चों को संस्कार दो, अपने माता पिता की सेवा करो। बच्चों का भी धर्म है और, और माता पिता का भी धर्म है कि अपने बच्चों को संस्कार सिखाएं और hanuman चालीसा पढ़ाएं, भागवत कथा, जो भी हमारी धर्म की पुस्तकें हैं, ग्रंथ हैं, सब पढ़ाएं। हर चीज़ का बच्चों को ज्ञान दें और अपने बस अपने भजन करें, अपने भगवान की ओर देखें और अपनी संस्कृति को फॉलो करें। आपसे यही प्रार्थना है। और यहाँ तक कि bageshwar dham sarkar को फॉलो करते हो, गुरुदेव मानते हो तो प्यारे प्यारे कमेंट्स कर दें, जय श्री राम लिखना ना भूलें। और अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर इनके बारे में आपको अपडेट चाहिए। जब तक अगले वीडियो फिर मिलते हैं, जब तक जय श्री राम, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, जय सीताराम।